राइस्ट्रों जैसे क्रिस्पी फ्रेंच व्राइज आज मम्ता भरी थाली में कुछ मम्ता टिप्स के साथ इसके लिए हमें चाहिए दो या तीन आलू आप लो स्टार चाहिए या आलू की कौन सी वेराइटी होगी इतना कैलकुलेशन नहीं करना किचन और टेस्ट के आगे क्रिस्पी बनेंगे बस मेरी वीडियो और चैनल को फोलो करें यहां मैंने चोपिंग बोल लिया है अब हम जल्दी से इसके स्लाइसिस बना लेंगे स्लाइसिस मुझे पतले पतले पसंद है यह आप पर डिपेंड करता है आप ठिक भी रख सकते हैं राउंड भी बना सकते हैं धर में ही खाने हैं बस खाना टेस्टी और हाईजनिक बनना चाहिए यह स्लाइसिस कटके रेडी हैं बॉल में 10-15 मिनट के लिए डाल दें बॉल म नॉर्मल या ठंडा पानी कुछ भी ले सकते हैं अब समय है ममता टिप का इससे आलू का एक्सरे स्टार्च निगल जाएगा लैमन की कुछ बूंदे आप पानी में डाल सकते हैं आलू को दो या तीन पानी में अच्छे से दोई एक पैन में पानी ले और गरम करने के लिए बरनर पर हाई फ्लेम पर रख दें और अब इन आलू को तीन से पांच मिनट तक गैस पर पकने दें ऊपर से जाएगा अब आदा चमच नमक ध्यान दें अब इस पानी में उबाल नहीं देना नहीं तो आलू टूर जाएंगे बीच बीच में आप पल्टे से हिलाते रहें नहीं तो ऊपर से आलू पक जाएंगे और नीचे से कच्चे रह जाएंगे अब पांच मिनट हो गए हैं गैस फ्लेम बंद कर दें अब इन स्लाइसिस के मोश्चर को सुखाने के लिए कोटन के किसी कपड़े पर शिफ्ट करें एक स्पून या फॉग के हेल्पसे से हिलाए हैं और आज ही दशंपना मिनट के लिए फ्रीजर में रकते हैं अब हम स्लाइसिस को फ्राइब करेंगे यहां मैंने रिफांड ओय लिया है हाई फ्राय करेंבה अ पहले हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए और फिर लो फ्लेम पर जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते अब टाइमर लगाकर एक मिनट में आलू फ्राइज को ओईल से निकालें और 10-15 मिनट ओपन में रख दें इस स्टेज पर आप फ्रेंच फ्राइज बच्चों के फ्राइज को लो फ्लेम पर पकाएं अच्छे से बोल्डन ब्राउन होने दें फ्राइज करने के बाद इसे एक चन्नी में निकालें जैसे की वीडियो में दिखाया गया है इससे एक्स्टा ओई प्लेट में निकल जाएगा अब इसमें उपर से डालें आदा चमच नमक थो और लीजिए जर्व करें टोमेटो केचप और मेरी परसनल फेवरेट पुदीना चटनी के साथ